जै बजरंग बली की मित्रों कैसे हो आप सब? दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको एक ऐसा उपाई बताऊंगा जिसे करने से आप अपने जीवन में हर प्रकार की धन सम्बंदी समस्या को दूर कर पाएंगे और हमेशा अपने जीवन में सबलता प्राप्त कर पाएंगे नमस्कार दोस्तो आज हम आपके लिए बहुती जबर्दस वीडियो लेकर आए हैं सुभा उठते ही यहां बनाए एक स्वास्तिक आपके मांगने से पहले ही सभी मनुकामना हो जाएगी पूरी आज की वीडियो में मैं आपके एक स्वास्तिक के उपाय के बारे में बताऊंगा दोस्तो धनकी देवी लक्षमी मां को प्रसंद करने के लिए स्वास्तिक का निसान बहुती महतोपूर्ण होता है और आज मैं आपको इसी उपाय के बारे में बताने बाला हूँ दोस्तों, अपने सभी मनो कामनाओं को पूरा करने के लिए स्वास्तिक को प्रम ब्रम्मा की संग्या दी गई है, पुराणों में स्वास्तिक को धनकी देवी लक्षमी तता बुद्धि के देवता भगवान गणपती का परतीक माना गया है, स्वास्तिक संस्किर्ट के दो सब्दों से मिलकर बना है स्वा एबम अती इन दोनों सब्दों से मिलकर बना है स्वास्तिक जिसका अर्थ है शुब और कल्यान हो मंगलमई हो जोतिस में स्वास्तिक के कुछ अलग-अलग परियोग बताए गए हैं जिनने करने से सभी चाहें वो भन की शमष्या की प्राप्ति उर के स्वॉपागय की प्राप्ति हो और आप सभागय के प्राप्ति पूर्य और इसी EU प्राप्ति करना चाहते हैं तो इनों फायों को अवश्य करें और अचोग उपाई बताऊंगा, अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है, तो आप इसे लाइक कीजिए, और कमेंट बॉक्स में जय बजरंग वली रखी, और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो आप हमारे इस चैनल को अभी सब्स करिए, जिससे आपको हमारी सभी लेटेश वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाएगा, मैं आपको एक आसान और खास उपाई बताऊंगा, जिससे आप अपनी मनोकामनब पूर्ण कर सकते हैं, इसके लिए आपको क्या करना है, आए जानते हैं, मित्रो हम सभी जानते हैं, हम स्वास्तिक आप चाहें तो कैसे भी बना सकते हैं, आप चाहें तो इसे सुंदूर से बना सकते हैं, आप चाहें तो इसे चंदन से बना सकते हैं, आप अपने घर में एक स्वास्तिक बनाएं, पूजा घर या पूजा का जो भी आपका इस्थान है, आप इसे वहाँ पर बन तुरंत प्रसंद होकर कि आपकी सभी मनुकामना को प्रसंद करेंगे और पूरा करते रहेंगे, उनके मन से आपके मन को प्रसंदा प्राप्त होगी, और आपका मन चाहा आशिवार आपको मिलता रहेगा और आपकी हर एक मनुकामना पूर्ण होती रहेगी, चाहे हो धन संबं वे आपको आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, इसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, इसके लिए आपको बस कुमकुम चंदन लेना होगा, यह आपको कुमकुम चंदन किसी भी पूजा की दुकान से आसानी से मिल जाएगा, जिससे आप स्वास्ति को कि इससे आपके लिए घर में सखारात्मक वातावरन बनने लगेगा और आपके आसपास जहां कहीं भी मंदिर हो तो आप इसे वहाँ पर बना कर आएए अगर आप मंदिर में नहीं जा सकते या फिर आप के नजदीक में कोई मंदिर नहीं है तो आप इस अपने घर के मंदिर में भी बना सकते हैं लेकिन उत्तम रहेगा कि आप अपने घर घर के नजदीक किसी भी मंदिर में इसे उपाय को करें और हर स्वास्तिक के निशान के नीचे एक देशी घी का दीपक और से जलाएं और अपनी मनोकामनब बोलते रहें दोस्तों आप देखेंगे कि बहुत ही जल्दी आपकी मनोकामनब पूरी होने लगेगी घर में खुशि जाना है उसमें जाने के बाद आपको अपने साथ थोड़ी सी कुमकुम लेकर जानी है कुमकुम लेकर जाने के बाद आपको उस मंदिर में प्रवेश करना है उस मंदिर में जाकर अपने हाथ जोड़े और अपनी मनोकामना पूर्ण करने के प्रात्ना करें इसके बाद तो जो भी मनोकामना है, उसे पूर्ण करने के लिए आपको भगवान से प्रात्तना करते रहना है, जब आप इसे बनाएंगे, या फिर आप चाहें तो अपने इश्च देव से भी प्रात्तना कर सकते हैं, ऐसा करने से आप देखेंगे कि आपकी मनोकामना बहुत ही जल्दी पूर्ण हो गई है यानि कि जैसे ही आपकी मनोकामना पूर्ण होती है आपको एक बात का ध्यान रखना है जब भी आपकी मनोकामना पूर्ण होगी आपको उसी मंदिर में जाना है और उस मंदिर में जाकर आपको दोबारा से स्वास्तिक बनाना है लेकिन इस बार आपको उल आपकी मनोकामना जरूर पूरी होगी वहाँ पर जाकर आप दोस्तों सीधा स्वास्तिक बनाए अपनी मनोकामना पूरी होने के बाद इसके साथ ही अगर आप बात की जाए हल्दी से स्वास्तिक बनाने के बारे में तो अगर आप हल्दी से स्वास्तिक बनाते हैं, तो इससे भी बहुत फाइदे हैं, घर के इशान कौन में या विशाल उत्री पूर्व दिशा में आपको दीवार पर हल्दी से अपने घर में स्वास्तिक बनाना है, अगर आप हल्दी से अपने घर में इशान कौन में या उत उने वाली कलेश हमेशा के लिए समाप्त हो जाएगी और इसे आपके घर को बुरी नजर से भी बचाया जा सकता है इसके साथ ही अगर आप चाहें तो घर के पूजा स्थल पर या मंदिर में स्वास्तिक का निशान आपको बनाने ला चाहिए इसके साथ ही उस पर आपको पां आप भी इस उपाय को करना चाहते हैं तो अवश्य कर सकते हैं लेकिन आपको इस उपाय के लिए ध्यान रखना है कि आपको पांच अनाज के दाने या पांच अनाज की धेरिया आपको बनाने हैं पांच अनाज के दाने रख करके आपको स्वास्तिक के निशान के ऊपर तो आपको भैत एल का इस्तमाल करना है, जैसे आप अक्सर खाने में इस्तमाल करते हैं, कोई भी नीची क्वालिटी का आप कोई भी सावान इस्तमाल ना करें, आप उसके बाद आपको तेल या देशी गी का दीपक आपको जला देना है, जैसे आप तेल और दीगी का दीपक आप घी का दीपक जलाना स्टार्ट करते हैं, तो आप देखेंगे कि आपकी सभी मनोकामनाई धीरे धीरे पूरी होने लगी हैं, अगर आप बिजनेस करते हैं, या बिजनेस में भडोतरी करना चाहते हैं, तो इसके लिए मैं आपको उपाई बताऊंगा, हल्दी के स्वास्त या रंगोली, इसमें से आप कुछ भी ले सकते हैं, जो आपको आसानी से मिल जाए, रंगोली अर्थात जो रोली होती, जिससे हम टीका करते हैं, हबन पूजा के वक्त पे, आप उसका भी इस्तमाल कर सकते हैं, इसके बाद आपको घर के बाहर रोली से, या कुमकुम से, य परवेश करते हैं, और आपके घर में बात की जाए, तो अगर घर में रहने वाले लोगों को आशिरवाद भी देते हैं, इसे आपके घर में सुख सोबागय और समर्दी बनी रहती है, और माता लक्षमी आपके घर में हमेशा बात करती है, अब हम बात करते हैं, अगर आप व्यापार करते हैं, नोकरी करते हैं और उसमें बड़ो उतरी करना चाहते हैं, व्यापार में बड़ो उतरी करना चाहते हैं, तो आपको गुरुवार के दिन ये उपाय करना चाहिए, गुरुवार के दिन आपको अपने घर का जो इशान कोन है, या उतरी पूर्वी कोना है, आपको उसे इशान कौन को उसे जो उत्री पूर्वी कोना होता है घर का उसे इशान कौन बोला जाता है उसमें पहले आपको उसे चीतर से धो लेना है और चेसे साफ सपाई करने के बाद आपको महाँ पर कोंचा लगा कर उसे साफ कर लेना है उस जगह पर आपको गंगाजल से उसको छिड़काव भी करना है या फिर आप उसको जगह को धोने वाले पानी में भी थोड़ा सा गंगाजल मिला सकते हैं जब वे कोना बिल्कुल साफ हो जाए तो उसके बाद आपको उसको सूखने का इंतजार करना है इसके बाद आपको वहाँ पर एक थोड़ी सी हल्दी लेनी है और हल्दी पीशी हुई होनी चाहिए हल्दी में थोड़ा आपको पानी मिला लें इसके बाद उस हल्दी से आपको इशान कोन में यानि कि उत्री पूर्वी दिशा में जो कोना है उसमें स्वास्तिक बनाना है इसके बाद जब आप वहाँ पर स्वास्तिक करने साथ बना लेंगे इसके बाद इस स्वास्तिक को विदिवत पूजा करनी है जैसे आप अपने पूजा घर में पूजा करते हैं उसी तरीके से आ आप इसे start करेंगे गुरुवार से आपको अगले गुरुवार तक ये कारे करना है साथ बार करने से आपके व्यापार में फाइदा होने लगेगा यानि कि आपको साथ दिन तक लगातार ये उपाय करते रहना है अगले गुरुवार तक आपको ये उपाय करते रहना है और व कई आत में सपने में डर लगता है या नीन नहीं आती है उसके रख करना चाहिए इससे आज को एक स्वास्तिक बनाने के बाद आपको बनाकर आपको बगवान से बॉंट करना करनी है कि आप acontece मोनो कामना पूर्ण करें यह उपाय करने से आपको तुरंत ही आराम मिलने लगेगा अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो आप कमेंट बॉक्स में जै बजरंग बली आवश्य लिखें और हमारे वीडियो को अगर आपको अच्छी लगती है तो आप इसे लाइक करें और शेर करना ना भोलें साथे साथ अमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना भी न भोलें तो दोस्तों आज की इस वीडियो में के वल इतना ही कल फिर आप से मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ तब तक लिद्दे में इजाज़त धन्यवाद कमेंट बॉक्स में बज़ आपने के वीडियो की, जई रख विर आप से विर आतना ही का लोलें एक लिद्दे वोलें करना ही के से मुलाकात ह।